अब अगला जो हमारा डिस्कशन होगा इसमें हम Coastal Plains के बारे में बात करेंगे, ठीक है। मतलब हमने हिमालय के बारे में पढ़ लिया, नॉर्दर्न प्लेन के बारे में पढ़ लिया, पेनिनसुलर प्लेटू के बारे में पढ़ लिया, डेजर्ट के बारे में पढ़ लिया, और अगला जो हमारा डिस्कशन है अब हम यहाँ पर Coastal Plains के बारे में बात करेंगे, ठीक है। Coastal Plains मतलब ये जो प्लेन्स आपको देखने को मिल रहे हैं कोस्ट के आसपास, ये Coastal Plains होते हैं। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि the peninsular plateau is a flanked by stretch of narrow coastal strips running along the Arabian Sea on the west and the Bay of Bengal on the east, ठीक है। मतलब कि सिंपल सी बात है, है ना, इतना खतरनाक तरीके से लिखा है। तो अगर आप देखोगे तो ये क्या है, ये वाला जो रीजन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, कोस्टल प्लेन हो गया वेस्ट का। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये वाला जो पार्ट है ये आपको ईस्ट का यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो ये वेस्टर्न कोस्ट है, है ना, अभी हम यहाँ पर ये कोस्टल एरियाज की बात कर रहे हैं, ठीक है, जो आपको ये कलर में देखने को मिल रहा है ना, इसको हम क्या बोल रहे हैं, इसे हम यहाँ पर जो है ये कोस्टल एरियाज की बात कर रहे हैं। तो बोला जा रहा है कि जो वेस्टर्न कोस्ट है ये सैंडविच है किसके बीच में, अरेबियन सी और वेस्टर्न घाट के बीच में, है ना। मतलब यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर जो है ये आपको वेस्टर्न घाट देखने को मिलेगा, ठीक है, ये हो गया आपका वेस्टर्न घाट, और यहां पर जो है ये आपका अरेबियन सी देखने को मिल रहा है। तो यहां पर क्या है कि इन दोनों चीज के बीच में, है ना, ये जो एरिया है ये यहां पर क्या है, ये आपको कोस्टल प्लेन जो है वो देखने को मिल रहा है। बात समझ में आ गई ना सबको? ये हो गया आपके कोस्टल प्लेन, मतलब कि वेस्टर्न घाट और अरेबियन सी के बीच में सैंडविच बना हुआ है आपका कोस्टल प्लेन, ठीक है। एक तो ये पॉइंट हो गया। अब उसके बाद अगर हम देखेंगे तो बोला जा रहा है कि is a narrow plain, it consist of three sections, ठीक है। इसमें आपको जो है वो तीन सेक्शंस यहां पर देखने को मिलेंगे, जो आपकी बुक में दिया हुआ है उसमें अगर आप देखोगे तो आपको तीन सेक्शंस यहां पर दिए गए हैं। सबसे पहली बात अगर आप देखोगे कि जो नॉर्दर्न पार्ट है, ठीक है, नॉर्दर्न पार्ट मतलब कि कोस्टल प्लेन का जो नॉर्दर्न पार्ट आपको देखने को मिलेगा, वो नॉर्दर्न पार्ट अगर हम देखेंगे तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं कोकन, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं कोकन। तो यहां पर क्या है, इसको ऊपर वाले को भूल जाओ, आप यहां से देखो, ये वाला जो पार्ट है ये आपका नॉर्दर्न पार्ट है जिसको हम कोकन प्लेन बोलते हैं। जैसे कोकन रेलवे भी आपको देखने को मिलेगा ना, सो वो मुंबई और गोवा वाला जो आपको ये, ये वाला प्लेन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये जो प्लेन देखने को मिल रहा है ये कौन सा प्लेन है, ये ऊपर वाला पार्ट भी है ना, ये वाला जो प्लेन है, ठीक है, महाराष्ट्र और ये जो गोवा वाला प्लेन है इसको हम बोलते हैं कोकन प्लेन। तो याद रखिएगा, अगर आप यहाँ पे नॉर्थ से साउथ की तरफ आ रहे हो, है ना, तो सबसे पहले आपको कौन से प्लेन मिलेंगे, सबसे पहले आपको कोकन प्लेन्स जो है वो यहां पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। सेंट्रल जो स्ट्रेच होता है उसको हम बोलते हैं कन्नड़ प्लेन, ठीक है। तो ये वाला जो प्लेन है ये कर्नाटका वाला आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं सेंट्रल को कन्नड़ प्लेन। तो ये कन्नड़ प्लेन हो गया। While the southern stretch is referred to as the Malabar coast, है ना, ये केरला वाला आपको देखने को मिलेगा। तो ये सदर्न स्ट्रेच जो है ये आपको मालाबार प्लेन देखने को मिलता है। तो इसका मतलब यहां पर ये हुआ कि भाई अरेबियन सी में अगर हम देखेंगे तो अलग-अलग Coastal Plains हैं, नॉर्दर्न हो गया, सेंट्रल हो गया, सदर्न हो गया, सब चीजें हमको यहां पर समझ में आ रही हैं। लेकिन ये गुजरात के पास भी तो ये कोस्टल प्लेन दिख रहा है ना, ठीक है, गुजरात के पास नहीं दिख रहा है क्या? गुजरात के पास भी दिख रहा है। तो ये बुक में दिया नहीं हुआ है, ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है, इसको हम बोलते हैं काठियावाड़ प्लेन, ठीक है, या काठियावाड़ प्लेन जो है उसको हम यहां पर कहते हैं। तो क्या समझ में आ गया, सबसे ऊपर कोकण है नॉर्दर्न प्लेन, फिर जो सेंट्रल प्लेन है उसको कन्नड़ प्लेन कह रहे हैं, और जो सदर्न है वो मालाबार है। और एक और मैंने आपको बता दिया जिसको हम बोलते हैं काठियावाड़ प्लेन, जो कि कहां पर आपको देखने को मिलेगा, गुजरात वाले एरिया में काठियावाड़ आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो हैं ये आपको Coastal Plains है जो कि वेस्टर्न घाट पर देखने को मिलेंगे। वेस्टर्न घाट और अरेबियन सी के बीच में जो सैंडविच बना हुआ पर्टिकुलर रीजन है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम यहां पर Coastal Plains यहां पर कहते हैं वेस्ट डायरेक्शन में। ऐसे ईस्ट डायरेक्शन में भी है, है ना, लेकिन ये क्या है, ये आपको अभी वेस्टर्न डायरेक्शन में देखने को मिल रहा है, ठीक है। समझ में आ गया सब कुछ। चलिए, the plains along the Bay of Bengal are wide and level, ठीक है। अब एक बात ये समझना है कि आपको एक बात ये समझनी है, आपसे एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि जो प्लेन्स हैं, जो Coastal Plains हैं, ये बताओ कि वो बे ऑफ बंगाल वाले जो है वो वाइड हैं या अरेबियन सी वाले हैं। तो याद रखिएगा बे ऑफ बंगाल जो है ना वो बहुत खतरनाक है भाई साहब, समझ रहे हो आप, उसमें इतनी लहरें आती है ना कि मतलब इंसान की जो है वो हालत खराब हो जाए। जो लोग शिप वगैरह में हैं, फौज वगैरह में काम करते हैं, तो वो लोग बताते रहते हैं कि उनके एक्सपीरियंस वगैरह, तो कभी पढ़ोगे सुनोगे तो वो बताएंगे कि बे ऑफ बंगाल में मतलब बहुत खतरनाक है, वो बहुत बड़ा है, अरेबियन सी छोटा है। तो इसी वजह से यहाँ पर क्या हो रहा है, जब मैंने आपको बता दिया बे ऑफ बंगाल बहुत बड़ा है, तो आप ये कह सकते हैं कि ये जो है ये वाइड आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो बे ऑफ बंगाल जो है वो आप ये देख सकते हैं कि इनके जो प्लेन्स हैं ये आपको वाइड देखने को मिलते हैं। अब देखो, in the northern part it is referred to as the northern Sirsar, ठीक है। तो ये देखो यहां पर क्या है कि ये आपको देखने को मिला है नॉर्दर्न सिरसर, ठीक है, या कर्सर जो है आप इसको कह सकते हैं, कर्सर भी यहां पर नाम दिया है, सिरसर भी बोल सकते हैं हम। तो यहां पर क्या है कि जो सबसे नॉर्दर्न पार्ट है वो यहां पर क्या है, ये नॉर्दर्न कर्सर्स आपको देखने को मिल रहा है, और while the southern part is known as the Coromandel coast, ठीक है। इसको हम यहां पर क्या बोलते हैं, इसको हम यहां पर कोरोमंडल कोस्ट यहां पर जो है वो कहते हैं। और अगर आप इसके ऊपर देखेंगे थोड़ा सा, है ना, इसके ऊपर अगर आप देखोगे तो यहां पर ये उत्कल प्लेन भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन उत्कल प्लेन हो गया, फिर नॉर्दर्न कर्सर हो गए, फिर कोरोमंडल कोस्ट हो गए। उसी तरीके से यहां पर देखोगे तो ये कच्छ हो गया, ये काठियावाड़ हो गया, ये कोकन हो गया, ये मालाबार कोस्ट हो गया, और बीच में अगर आप देखोगे तो कन्नड़, ठीक है, वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो हमें एक बात यहां पर यह समझ में आ गया कि भाई अगर हमसे कोई पूछेगा कि नॉर्थ से साउथ अरेंज कर दो तो हम कर लेंगे क्या? बिल्कुल कर लेंगे। कैसे? जैसे यहां पर क्या है, काठियावाड़ हो गया, कोकण हो गया, कन्नड़ हो गया, मालाबार हो गया। ये किसकी बात हो रही है? अरेबियन सी। अभी ये मत करना है कि अरेबियन सी वाले को बे ऑफ बंगाल में चिपका दिया आपने, ठीक है, ऐसा बिल्कुल नहीं करना भाई साहब, गलती हो जाएगी। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। दूसरी बात, अगर हम यहां पर देखेंगे तो ये नॉर्दर्न कर्सर हो गया, कोरोमंडल हो गया, है ना, northern part northern cursor, Coromandel यहां पर है, और नॉर्दर्न कर्सर के ऊपर अगर आप देखोगे तो उत्कल प्लेन वगैरह भी आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। लेकिन चीजें जो आपकी बुक में लिखी हैं वो यहां पर ये लिखी हुई हैं, तो ये मैंने आपको बता दिया। तो ऐसे जो प्लेन्स होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, ऐसे प्लेन्स को हम Coastal Plains के नाम से जानते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में ये बिल्कुल पूछा जा सकता है, तो इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है।
Large rivers such as Mahanadi, Godavari, Krishna and Kaveri have formed extensive delta on this coast. ठीक है, तो आपका जो डिस्कशन है, ठीक है, उसके बारे में हमने कर ही लिया है। ड्रेनेज वाले चैप्टर में मैंने ये सब चीजें आपको पढ़ाई हुई हैं। तो अगर आप देखोगे तो यहां पर क्या है कि जो महानदी है, ठीक है, गोदावरी है, ठीक है, कृष्णा है, कावेरी है। महानदी रिवर जो है वो छत्तीसगढ़ से निकलती है, उड़ीसा में खूब फ्लो है इसका। गोदावरी रिवर जो है वो महाराष्ट्र से निकलती है, कृष्णा रिवर जो है वो भी महाराष्ट्र से निकलती है, कावेरी रिवर जो है वो ताल कावेरी कर्नाटका से निकलती है। तो ये क्या होती है, वेस्टर्न घाट से ईस्टर्न घाट की तरफ फ्लो करती है, मतलब कि बे ऑफ बंगाल में ड्रेन करती हैं। तो हमें एक बात यहां पर ये समझ में आ गई कि यहां पर क्या होगा, बे ऑफ बंगाल में अगर गिर रही है तो इसका मतलब है कि वहां पर आपको डेल्टा फॉर्म होता हुआ दिखाई देगा, तो डेल्टा यहां पर फॉर्म होता है। फिर उसके बाद Chilika lake is the largest salt water lake in India, है ना। सॉल्ट वाटर लेक का मतलब क्या हुआ कि देखो ऐसा होता था कि समुद्र जो है उसकी लहरें आती थी, है ना, लहरों में आपको पता है कि खूब पानी आ जाता है, तो कभी-कभी क्या होता है कि वो पानी वापस नहीं जा पाता है, और वापस नहीं जाने की वजह से वो क्या होता है कि एक जगह पर इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से लगून का निर्माण होता है, ठीक है। और चिलिका उसी तरीके का लगून है, और चिलिका जो है वो उड़ीसा में आपको देखने को मिलेगा, और ये लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक आपको देखने को मिलेगा इंडिया में। It lies in the state of Orissa to the south of the Mahanadi delta, ठीक है, महानदी डेल्टा के साउथ में जो है वो आपको देखने को मिलता है। तो ये चीजें आपको यहाँ पर Coastal Plains के बारे में जानकारी दी गई है, ठीक है। ये सब मैप वगैरह पे लोकेट करेंगे तो मुस्कुराते हुए करिएगा, है ना, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ चीजें हैं, बस मेहनत किसमें लगेगी, थोड़ा सा ये सब नाम याद करने में। जिनके लिए पुराने नाम हैं, जो पहले जानते थे उनके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी, जिनको नहीं पता है बस आपको रिवीजन करना है, है ना, उसको क्या करो अपनी स्टडी टेबल पर चिपका दो, है ना, जैसे ये बना हुआ है ना ऐसे ही चिपका दो उस पर, और रोज सुबह देखो, शाम को देखो, ठीक है, दोपहर में देखो, सब जगह देखो, याद हो जाएगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं भाई। तो आप ये देख सकते हैं ये अलग-अलग तरीके से ये मैप वगैरह आपको दिया गया है, ठीक है, वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट, Coastal Plain वगैरह ये सब चीजें हैं। तो आप ये देख सकते हैं, है ना, जैसे ये आपका यहाँ पर हो गया क्या, ये गोदावरी रिवर मैंने आपको बताया था, ये कृष्णा रिवर मैंने आपको बताया था, ये कावेरी रिवर बताया था, ठीक है, ये मैंने आपको चिलिका लेक बताया, है ना, कोलेरू लेक जो है वो भी आपको देखने को मिलेगा, पुलिकट लेक आपको देखने को मिलेगा, दोनों आंध्र प्रदेश में है, ठीक है, दोनों जो है ये आपको आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेंगे। ये महानदी रिवर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, तो अलग-अलग तरीके, ये नर्मदा, ताप्ती, है ना, काफी सारी रिवर है। ये जॉग फॉल है, ठीक है। अच्छा मैं आपको एक बात बताता हूँ, पहले क्या होता था कि पहले हमारे देश का जो हाईएस्ट फॉल था, ठीक है, जो हाईएस्ट फॉल था वो यहाँ पर कौन सा है, मतलब पहले जो होता था ये, ठीक है, अभी मैं पहले की बात कर रहा हूँ तो मतलब क्वेश्चन भी आने वाला है आपके लिए। तो यहाँ पर क्या है कि हाईएस्ट फॉल जो होता था इसको हम क्या बोलते थे, इसको बोलते थे जॉग फॉल, है ना, या गेरोसप्पा भी बोलते थे। और ये कहाँ पर था, ये कर्नाटका में था। कौन सी रिवर के ऊपर था, ये श्रावस्ती रिवर के ऊपर था, ठीक है, नाम लिखा हुआ है श्रावस्ती, इस रिवर के ऊपर था। लेकिन अब जो है वो यहाँ पर हाईएस्ट वाटरफॉल जो है वो चेंज हो चुका है। तो उसका आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है, कि क्या होगा उसका राइट आंसर, मतलब हमारे देश का जो हाईएस्ट वाटरफॉल है वो यहाँ पर कौन सा है। पहले जॉग फॉल था, कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में जो है ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऐसे, है ना, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी रखनी है, क्योंकि फिर आप यहाँ पर क्या है कि अभी आप नाइन्थ में हैं, ठीक है, टेंथ में जाओगे तो आप एनटीएसई का भी पेपर दोगे तो ऐसे क्वेश्चन वहां पर आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। समझ में आ गया सब कुछ।